Class 9th Maths Exercise 1.5 Question No.5 Question No.5 में वो कहता है वो कहता है कि ये दो matrix मैंने दी हुए हैं तो मुझे बताओ कि ये दोनों आपस में multiplicative inverse है के नहीं तो इसका मतलब ये हुआ कि जब हम इन दोनों matrices को multiply करेंगे तो हमारे पास answer आएगा identity matrix जो के equal होता है 1001 के multiply कराता है तो मैं इसको कहता हूँ a इसको कहता हूँ b तो a b का product तो क्या है जी a हमारे पास 3 4 5 7 multiply by 7 minus 4 minus 5 3 तो इसको मैं multiply करवाने जा रहा हूँ 3 into 7 plus 5 into minus 4 4 into 7 plus 7 into minus 4 इसी तरह 3 into minus 5 plus 5 into minus 3 ठीक है और 4 into minus 5 plus 7 into 3 ठीक है जब इसको calculator पर solve करेंगे तो हमारे पास answer आएगा 21 minus 20 ठीक है तो इसी तरह 28 minus 28 minus 15 minus 15 plus 15 और इसी तरह minus 20 plus 21 ठीक है तो इसको फर्दर solve करेंगे तो हमारे पास answer आएगा 21 minus 21 28 minus 28 0 minus 15 plus 15 0 और minus 20 plus 21 1 तो इसने condition satisfy करता है दी जब इन दोनों को multiply करवाया आपस में तो हमारे पास answer आगया identity matrix तो yes they are multiplicative inverse of each other यह part 1 solve किया इसी तरह part 2 solve करते है तो यह हमारे पास part 2 है इसका भी answer हमारे पास क्या आजना चाहिए identity matrix जो के 1001 होता है तो आईए इन दोनों matrix जिसको नाम देते हैं A matrix और B matrix तो find के करना हमने A B का product तो A matrix को मैं लिखता हूँ जो के मेरे पास 1,2,2,3 है और B matrix मेरे पास है minus 3,2,2,2,2,1 ठीक है इन दोनों का product 1 into minus 3 plus 2 into 2 इसी तरह 2 into minus 3 plus 3 into 2 इसी तरह 1 into 2 plus 2 into minus 1 2 into 2 plus 3 into minus 1 तो इसको फर्दर solve करेंगे तो minus 3 plus 4 minus 6 plus 6 2 minus 2 और 4 minus 3 तो इसको आगे solve करते हम इदर line लगा देते हैं ताके mix ना हो तो जब इस matrix को मैंने solve किया आगे तो मेरे पास answer क्या आगया 1,0,0,1 तो यही तो हमने prove करना था तो इसमें भी क्या लिखेंगे yes, they are multi applicative inverse of each other तो इसी तरह हमारा question number 5 मुकमल होता है